Hello students, welcome to LearnEasy Maths and Arts classes. आज इस video में मैं आपको whole number exercise number 3 B के क्वेश्चंस कराऊंगा। In the previous video I explain you exercise number 3 है। अगर आपने वो video नहीं देखी है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। So today will start exercise number third B. First question है फाइंड यूजिंग pattern. यहाँ पर आपको इन्हें ऐड करना है, लेकिन यहाँ पर सिंपल एडिशन नहीं करना जो आपने लोअर क्लासेस में सीखा है उस तरह का एडिशन नहीं है। यहाँ पर पैटर्न का यूज़ करके इनको ऐड करना है। तो फर्स्ट पार्ट देखो कैसे करना है, seven eight five four plus ninety nine. तो पैटर्न यूज़ करने के लिए आपको फोकस किस पे करना है, ये जो नाइन वाले नंबर है, पहले पार्ट में नाइन्टी नाइन है, दूसरे वाले में नाइन हंड्रेड नाइन्टी नाइन है, तीसरे वाले में nine thousand nine hundred ninety nine, ninety nine thousand nine hundred ninety nine. तो पैटर्न का मतलब है आप इन्हें चेंज करो और इनको हटाकर कोई और वैल्यू यूज़ करो, और ऐसी वैल्यू यूज़ करो जिसमें maximum number of zeros use करी जा सके। जैसे कि 99 है, 99 जो है वो 100 के पास आता है और उसमें दो ज़ीरो आती हैं, तो 99 को हम चेंज करेंगे। तो seven eight five four as it is लिखना है, प्लस को भी एज it is लिखना है। 99 जो है इसे हटाकर आप लिख दो कि 99 का मीनिंग क्या होता है, hundred plus, sorry hundred minus one, plus नहीं, 100 में एक कम है, 100 माइनस वन। तो ये हमने किसकी प्लेस पर लिखा, 99 की प्लेस पर लिखा है। ठीक है, ये ब्रैकेट की ज़रूरत नहीं है, आप बिना ब्रैकेट के भी लिख सकते हैं। 99 को हटा दिया और 99 को हटाकर 100 में एक कम होता है 99, तो 100 माइनस वन लिख दिया है। और साइन 100 में प्लस का लगाया है क्योंकि हमें 99 प्लस का बनाना है। सपोज करो ये 99 माइनस का होता, अगर माइनस का 99 होता तो आपको 100 माइनस वन क्या होता है, 99 होता है। लेकिन जो 100 माइनस वन नाइन्टी नाइन आता है वो 99 प्लस का आता है। लेकिन अगर आपको माइनस का 99 लेना है तो आपको माइनस का नंबर बड़ा वाला लेना पड़ेगा और छोटा वाला नंबर प्लस का लेना पड़ेगा। तो ऐसे में जब लार्जर वाले नंबर में हम माइनस साइन लेंगे तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, माइनस का 99। तो ये याद रखना आप। फिलहाल यहाँ पर 99 जो है प्लस का था तो 99 का 100 माइनस वन लिखा, लेकिन आप जानते हैं कि 99 में प्लस साइन है यहाँ, इसलिए हम बड़े वाली वैल्यू में तो प्लस ले रहे हैं और छोटी वाली वैल्यू में माइनस। अब आपको क्या करना है, इन दोनों को ऐड कर देना है। तो 100 को जब 7854 में ऐड करोगे तो 100 ऐड करने से आपको रफ में लिखने की ज़रूरत नहीं है, लास्ट की दो ज़ीरो हैं, ये लास्ट की दो ज़ीरो इनमें जब ऐड होंगी तो यही आएगा 54। उससे पहले क्या है वन, वन और एट को जब ऐड करोगे तो क्या बन जाएगा 9, तो seven thousand nine hundred fifty four आएगा और बचेगा क्या माइनस वन। अगला वर्क क्या है, इन्हें आप माइनस कर लो, तो जब आप इन्हें माइनस करोगे तो seven thousand nine hundred and fifty three answer आ जाएगा। तो ये हो गया आपका फर्स्ट पार्ट का आंसर। अब बात करें सेकंड पार्ट की। सेकंड पार्ट में भी बिल्कुल सेम यही स्टेप फॉलो करने हैं।
क्या है सेकंड पार्ट देखो, एक नंबर है ninety one thousand two hundred thirty four plus में nine hundred and ninety nine. Nine hundred and ninety nine का अगला नंबर, नेक्स्ट नंबर क्या होता है, वन थाउजेंड होता है। तो हम ना इसे बदल देते हैं और इसको हटाकर क्या लिखते हैं, वन थाउजेंड में एक कम होता है ये, ठीक है। और nine one two three four को कुछ नहीं करना, ये तो एज इट इज़ रहेगा। अब nine thousand nine hundred, sorry, nine hundred and ninety nine में साइन क्या था, प्लस। तो इसका मतलब ये है जो यहाँ ग्रेटर वैल्यू ली है उसमें तो प्लस लो और स्मॉलर वैल्यू में क्या लो, माइनस। अब आप इन्हें ऐड कर लो, लास्ट की जो तीन ज़ीरो हैं वो इन तीन में ऐड हो जाएंगी, तो यही बना रहेगा टू थ्री फोर। पिछले वाला वन जो फर्स्ट डिजिट है वन, वो इसमें ऐड हो जाएगी तो टू हो जाएगा और नाइन एज इट इज़ रहेगा। अगर आपको ऐड करने में प्रॉब्लम हो तो आप रफ में इन्हें ऐड कर ले, फिर माइनस का वन लिख दें और इसके बाद आप क्या करेंगे, फोर में से वन गया थ्री और रेस्ट ऑफ द डिजिट्स आप सेम लिख दें, तो ninety two thousand two hundred and thirty three answer आ गया आपका पार्ट नंबर सेकंड का। अब आ जाते हैं पार्ट थर्ड पे। थर्ड पार्ट में क्या करना है, three zero six four one plus nine thousand nine hundred ninety nine. अगर हम इसकी नेक्स्ट डिजिट देखें, नेक्स्ट नंबर देखें, तो whole number, next whole number इसके बाद कौन आता है, इसके बाद आता है टेन थाउजेंड। ये कौन है, nine thousand nine hundred ninety nine है, तो काउंटिंग में इसके अगला नेक्स्ट नंबर क्या होता है, वन थाउजेंड, तो सॉरी टेन थाउजेंड। तो हम इसे हटा देते हैं और इसे हटा कर लिखेंगे कि ये जो है ना, इसका अगला नंबर तो टेन थाउजेंड होता है, लेकिन ये जो है ये टेन थाउजेंड से एक छोटा है, तो टेन थाउजेंड से एक छोटा का मतलब टेन थाउजेंड माइनस वन होगा। क्योंकि यहाँ साइन nine thousand nine hundred ninety nine में प्लस था, इसलिए हमने बड़ी वाली वैल्यू में प्लस लगाना है और छोटी वाली वैल्यू में माइनस। प्रीवियस नंबर जो है वो तो एज इट इज़ लिखना है three zero six four one. अब आप इन्हें आपस में क्या करोगे, ऐड करोगे। तो जब इन्हें आप रफ में लिखकर ऐड करोगे, अगर आपको वैसे ऐड करने में दिक्कत हो रही है तो आप रफ में लिख के इस तरह से कर लेना। तो जब आप इन्हें ऐड करोगे तो क्या हो जाएगा, one four six zero four, तो ये हो जाएगा four zero six four one minus one. और जब आप इसमें से वन को माइनस करोगे, ये जो वन था ये तो ऐसे ही लिख दिया हमने, अब ये माइनस करना है वन, तो जब हम माइनस वन करेंगे तो आपको आंसर मिल जाएगा, ये मैं यहाँ लिख देता हूँ, फाइनल आंसर आपको क्या मिलेगा, forty thousand six hundred and forty. तो ये हो गया आपका final answer part number third का। अब आ जाए पार्ट नंबर फोर्थ पे। फोर्थ पार्ट में क्या है, one lakh forty, four thousand seven hundred and eighty three plus ninety nine thousand nine hundred ninety nine.
हम इसे चेंज करेंगे नाइन वाले को, तो one zero four seven eight three, इसे तो कुछ करना नहीं है, प्लस एज इट इज़ आएगा। ये जो नंबर दिया है ये इसका नेक्स्ट नंबर देखो, देखो हर बार हमने नेक्स्ट ही लिया था। 99 का नेक्स्ट क्या होता है 100, 999 का नेक्स्ट क्या होता है 1000, 9999 का नेक्स्ट नंबर क्या होता है 10,000। इसीलिए 99,999 का नेक्स्ट नंबर क्या होगा, 99,999 के बाद आता है 1 लाख। तो प्लस का साइन था इसमें, तो हमने भी प्लस का 1 लाख लिख दिया, लेकिन ये गलत हो जाएगा। क्यों गलत हो जाएगा? क्योंकि भाई 9,999 है तो इसे 1 लाख क्यों लिखेंगे हम, इसको हम लिखेंगे 1 लाख से एक डिजिट कम होती है, ये एक वैल्यू कम होता है। तो 9,999 क्या होता है, 1 लाख में एक कम होता है। अब आप 1 लाख को इसमें ऐड कर लो, तो जब आप इन दोनों को ऐड करोगे तो आपको आंसर मिलेगा two lakh forty four thousand seven hundred and eighty three, बचेगा कौन, माइनस का 1। फिर आप माइनस कर दो 1 को, तो two zero four seven eight two, तो फाइनल आंसर आ जाएगा two lakh four thousand seven hundred and eighty two. तो ये हो गया आपका फाइनल आंसर फर्स्ट के फोर्थ पार्ट का। तो इस तरह से आपको ये सारे पार्ट करने हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के। अब आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर सेकंड, ये भी वही क्वेश्चन है, फाइंड यूजिंग पैटर्न। इसमें भी पैटर्न यूज़ करके फाइंड करना है। तो इसमें भी क्या करेंगे हम, इन 9 को ही चेंज करेंगे। ये जितने भी 9 वाली वैल्यूज़ दी है ना माइनस के बाद, इनको ही चेंज करना है। तो आप क्या करेंगे, फर्स्ट पार्ट देखो कैसे होगा, 731 माइनस नाइन, ये 9 गलत है तो इस 9 को बदलना है। तो 731 को तो कुछ करना नहीं, माइनस नाइन के अंदर है ये, माइनस भी ऐसे ही लगाओ, ठीक है। अब माइनस ऐसे ही लगाने के बाद आपको क्या करना है, 9 को लिखना है। 9 क्या होता है, अभी हमने पिछले क्वेश्चनों में पढ़ा था, 9 का मतलब क्या होता है, 10 में एक कम। यहाँ भी वही लिखना है, 10 में एक कम, लेकिन ऐसे लिखने पे गलती हो जाएगी। बेस्ट वे क्या है, आप इसे ब्रैकेट में डालो। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि इस माइनस से यहाँ पे एक माइनस का साइन दिया हुआ था क्वेश्चन में, तो ये जो माइनस का साइन है ना, इस माइनस की वजह से ब्रैकेट के अंदर लिखी हुई वैल्यू के साइन चेंज होते हैं। इसलिए हमने 9 को क्या लिखा, 10 में एक कम बताया, लेकिन वो जो चीज़ हम लिख रहे हैं ना, 9 को 10 में एक कम, वो ब्रैकेट के अंदर आएगी और ब्रैकेट के बाहर क्या है, माइनस। पिछले क्वेश्चनों में ब्रैकेट नहीं ली थी, फर्स्ट पार्ट में तो मैंने बताया था ब्रैकेट लेके, बट बाद में मना कर दिया था, वो इसलिए क्योंकि वहाँ ब्रैकेट के बाहर प्लस का साइन था, इसलिए आंसर में साइन चेंज नहीं होते। बट यहाँ माइनस का साइन है ये, इस माइनस के साइन के कारण ब्रैकेट के अंदर आने वाली चीज़ों के साइन बदले जाते हैं, इसलिए हमें ब्रैकेट लेना कंपलसरी है। तो हम क्या करते हैं, 731 को तो ऐसे ही लिखेंगे क्योंकि यहाँ ब्रैकेट के बाहर माइनस है, तो इस माइनस से ब्रैकेट के अंदर जो दो चीज़ें हैं उनके साइन को पलट दिया जाता है। दस का कोई साइन ही नहीं है, साइन तो दो ही होते हैं, लेफ्ट हैंड पर होते हैं हर चीज़ के नंबर। जैसे दस के लेफ्ट पे कुछ साइन ही नहीं है तो इसका मतलब यहाँ क्या है, प्लस साइन, ठीक है। और ये जो वन है, वन के लेफ्ट पे क्या है, माइनस का साइन। तो ये इन नंबर्स के साइन है। दस के लेफ्ट पे क्या है, प्लस, और वन के लेफ्ट पे क्या है, माइनस। क्योंकि ब्रैकेट के बाहर माइनस है तो इस माइनस के कारण ब्रैकेट के अंदर आने वाली चीज़ों के साइन उल्टे लगते हैं। तो दस का साइन प्लस था तो हम क्या लगाएंगे, माइनस दस। वन का साइन माइनस था तो हम क्या लगाएंगे, प्लस वन। अब आप पहले इन दोनों को क्या करो, माइनस। तो सेवन थर्टी वन में से टेन को रफ में माइनस करना तो आपका आंसर आएगा सेवन ट्वेंटी वन, प्लस वन करेंगे तो finally seven hundred and twenty two answer आ जाएगा। तो ये हो गया आपका फर्स्ट पार्ट का आंसर। अब आ जाए सेकंड पार्ट पे। सेकंड पार्ट क्या है, four thousand seven hundred fifty two minus ninety nine. इसमें भी हम क्या करेंगे, हम नाइन्टी नाइन को बदलेंगे। नाइन्टी नाइन क्या होता है, हंड्रेड से एक छोटा होता है, बट यहाँ माइनस साइन है, इसे तो कुछ करना नहीं है, तो ऐसे ही आना है, क्योंकि माइनस का साइन आ रहा है तो नाइन्टी नाइन बदल के जो भी लिखो वो आप ब्रैकेट में लिखो, क्योंकि माइनस है यहाँ। तो नाइन्टी नाइन का मतलब क्या होता है, हंड्रेड से एक वैल्यू कम। अब अगला वर्क क्या करना है, फोर सेवन फाइव टू तो ऐसे ही आएगा, ठीक। ब्रैकेट के बाहर लेफ्ट पर क्या है, माइनस। इस ब्रैकेट के बाहर माइनस आने से अंदर वाली वैल्यू के साइन बदले जाते हैं। मैंने यहाँ भी बताया था आपको फर्स्ट पार्ट में, वैसे ही सेम स्टेप यहाँ भी फॉलो करें। तो हंड्रेड के उल्टे हाथ पर कोई साइन ही नहीं है यहाँ, ना तो प्लस लग रहा है ना माइनस। जो माइनस है वो तो ब्रैकेट के बाहर है, हम तो ब्रैकेट के अंदर की बात कर रहे हैं। हंड्रेड में कोई साइन नहीं तो प्लस है, बट हम उल्टा लगाएंगे। प्लस का उल्टा क्या होता है, माइनस। क्यों उल्टा लगा रहे हैं, क्योंकि ब्रैकेट के बाहर माइनस है। वन का साइन माइनस है तो हम उल्टा लगाएंगे प्लस। फोर सेवन फाइव टू और हंड्रेड को माइनस करेंगे तो हंड्रेड को माइनस करने पे बनेगा फोर सिक्स फाइव टू, प्लस में क्या रह जाएगा, वन। इन्हें तो माइनस कर लिया, four six five two plus one. अब इन्हें प्लस करो तो ये हो जाएगा फोर सिक्स फाइव थ्री। तो ये हो गया आपका final answer part number second का। अब आ जाते हैं नेक्स्ट पार्ट पे, थर्ड पार्ट। क्वेश्चन है one lakh ninety eight thousand seven hundred fifty four minus nine hundred and ninety nine. हम इसे चेंज करेंगे, इसको कुछ चेंज नहीं करना है, माइनस को कोई चेंज नहीं करना है। नाइन हंड्रेड एंड नाइन्टी नाइन जो है ना वो वन थाउजेंड के नज़दीक होता है और ये जो वैल्यू है ये वन थाउजेंड से एक छोटी होती है। तो ब्रैकेट में लिखो आप नाइन हंड्रेड नाइन्टी नाइन का मतलब क्या होता है, वन थाउजेंड में एक कम। अब अगला वर्क क्या करना है, one nine eight seven five four, इसको तो ऐसे ही रहने दें क्योंकि यहाँ ब्रैकेट के बाहर माइनस का साइन है तो ये माइनस अंदर हर चीज़ के साइन को उलट देगा। मतलब वन थाउजेंड का साइन क्या था, कुछ भी नहीं था लेफ्ट हैंड पे, तो प्लस साइन है, जिसमें कोई साइन नहीं होता वो प्लस होता है। तो प्लस को पलट के क्या बना देंगे, माइनस। क्या माइनस, वन थाउजेंड।
ऐसे ही ये माइनस है और ब्रैकेट के बाहर क्या है, माइनस, तो ये माइनस क्या कर रहा है, ये माइनस ब्रैकेट के इनसाइड वाली चीज़ों की साइन चेंज कर रहा है। तो माइनस का वन था, बट हम क्या लिखेंगे, प्लस का वन लिखेंगे, क्योंकि ब्रैकेट हटाने के बाद बाहर वाला माइनस और ये वाला माइनस, माइनस माइनस प्लस हो जाएंगे। अब आप क्या करोगे, इन दोनों को माइनस करो, तो फोर में से ज़ीरो गया फोर, फाइव में से ज़ीरो गया फाइव, सेवन में से ज़ीरो गया सेवन, नाइनटीन में से वन जाएगा, सॉरी नाइनटीन नहीं, एट में से, एट में से वन गया सेवन, नाइन ऐसे आएगा, वन ऐसे आएगा, इन्हें रफ में माइनस कर लेना और प्लस में क्या है वन। अब आप जब प्लस करोगे तो one nine seven seven five five ये हो जाएगा आपका final answer part number third का। अब आ जाते हैं नेक्स्ट पार्ट पे, पार्ट नंबर फोर। फोर्थ पार्ट में क्या दिया है, seven one two three six minus nine thousand nine hundred ninety nine. Nine thousand nine hundred ninety nine किसके नज़दीक होता है, अगला नंबर इसका क्या होता है, टेन थाउजेंड। तो हम क्या करेंगे, seven one two three six को कुछ नहीं करेंगे, माइनस को कुछ नहीं करेंगे, इसको बदलेंगे और इसकी जगह क्या लिखेंगे कि ये जो है ना ये टेन थाउजेंड से एक छोटा होता है, तो टेन थाउजेंड माइनस वन, लेकिन ये जो माइनस था ना ये माइनस ब्रैकेट के बाहर रहेगा और nine thousand nine hundred ninety nine की जगह क्या आया वो ब्रैकेट में आएगा। अब अगला वर्क क्या करना है, seven one two three six को तो ऐसे ही लिखें क्योंकि ब्रैकेट के बाहर माइनस साइन है, तो ब्रैकेट के बाहर माइनस साइन आने का मतलब क्या होता है, इस माइनस से अंदर वाली चीज़ों के साइन को पलट दो। मतलब ये वन टेन थाउजेंड जो था वो प्लस का था तो तुम उसे माइनस का बना दो, और जो माइनस का वन था उसे क्या बना दो, प्लस वन, क्योंकि ब्रैकेट के बाहर माइनस साइन है तो इस माइनस से ब्रैकेट के अंदर आने वाली हर चीज़ों के साइन को क्या करना होता है, चेंज। अब आप इन दोनों को क्या करोगे, माइनस, लास्ट की चार ज़ीरो लास्ट वालों में माइनस होगी तो ज़ीरो को माइनस करके तो वही बनेगा वन टू थ्री सिक्स, बचा कौन वन और यहाँ सेवन, सेवन माइनस वन क्या होगा सिक्स, तो six one two three six इनको माइनस करके आया और प्लस में क्या है वन। अब आप इन्हें प्लस कर दो तो six one two three six plus one क्या होता है सेवन। तो फाइनल आंसर जो हमारा फोर्थ पार्ट का हुआ वो हो गया सिक्स वन टू थ्री सेवन। तो इस तरह से आपको ये सेकंड क्वेश्चन के सारे पार्ट करने हैं। अब आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, question number third. First part क्या है, 144 मल्टीप्लाई बाय 5। इसमें भी यही बोला है फाइंड यूजिंग पैटर्न। आपको एक पैटर्न यूज़ करना है हर पार्ट में, सेम पैटर्न हर पार्ट में यूज़ होना चाहिए, ठीक है ना। बस थोड़ा बहुत ही डिफरेंस आता है, जैसे कि यहाँ फाइव है, यहाँ ट्वेंटी फाइव है, यहाँ वन ट्वेंटी फाइव है, यहाँ सिक्स ट्वेंटी फाइव है। तो ऐसे में करना क्या है, आपने कौन सा पैटर्न यूज़ करना है। फाइव जो है ना, आप अगर टेन को टू से डिवाइड करो तो आपका आंसर क्या आता है, फाइव आता है। यानी ten divided by two. Divide को कैसे लिखते हैं, अपॉन में भी लिखा जाता है। आप जानते होंगे कि अगर डिवाइड का सिंबल होता है तो डिवाइड को अपॉन में किस तरह लिखते हैं, टेन अपॉन टू, इस तरह लिखते हैं। तो हम यहाँ ये फाइव जो है ना इसे बदल देंगे और हम लिख देंगे one forty four multiply, we are not writing five, हम फाइव नहीं लेंगे, फाइव की जगह क्या लेंगे, फाइव कैसे आता है वो लेंगे, टेन अपॉन टू आता है। टेन अपॉन टू का मतलब क्या होता है, फाइव, तो हमने फाइव को चेंज करके ये लिख दिया टेन अपॉन टू। ठीक है, अब अगला वर्क क्या करना है आपने, टू से वन हंड्रेड फोर्टी फोर को आप कट कर लें, ये सेम टेबल में आ जाते हैं टू और वन फोर्टी फोर, टेन भी आ जाता है, वैसे हम टेन कट नहीं करेंगे। अगर आपने टू से इस टेन को कट करा तो टू से टेन को कट करके क्या आएगा, फाइव आएगा। तो फिर हमारा ये लिखने का फ़ायदा क्या होगा अगर आप इन्हें भी कट करके ऐसे ही लिख दो फाइव, ये तो वही स्टेप बन जाएगा। सपोज करो अगर आपने इससे इसको कट करा और फाइव लिख दिया तो वन फोर्टी फोर इंटू फाइव आ जाएगा, तो वो तो पहले से ही दे रखा था क्वेश्चन में। तो जब पहले से ही क्वेश्चन में दे रखा था और फिर आपने ऐसे लिखने का फ़ायदा क्या हुआ अगर आपको कट करके वही लाना है तो। तो ऐसी गलती ना करें। हम क्या करेंगे, हम जो है टू और टेन को कट ना करके टू और वन फोर्टी फोर को कट करेंगे। ऐसा इसलिए क्योंकि टेन से मल्टीप्लाई करना सबसे आसान होता है, इससे आसान multiplication और कुछ नहीं होती। टेन से, हंड्रेड से, थाउजेंड से मल्टीप्लाई करना सबसे ईजी होता है। तो हम टू से इसको कट करते हैं तो टू सेवन जा फोर्टीन, टू टू जा फोर, तो सेवेंटी टू की मल्टीप्लाई टेन से करनी है ना, तो एक जीरो बढ़ जाएगा सीधा सीधा, seventy two into ten seven twenty, ये हो गया आंसर। अब सेकेंड पार्ट देखो, two sixty four multiply by twenty five है। पहले तो ये ट्वेंटी फाइव को बदलो आप, two sixty four multiply twenty five जो होता है ना वो फाइव फाइव या ट्वेंटी फाइव होता है, आप दो बार फाइव लिख लो, ठीक है। दो बार फाइव लिखने का फ़ायदा क्या होगा, two sixty four as it is, five को अभी हमने पिछले क्वेश्चन में भी चेंज करा था, तो फाइव की जगह क्या लिखा था, फाइव कैसे बनता है, टेन अपॉन टू करके बनता है, क्योंकि टू फाइव जा क्या हो जाता है टेन, इसलिए हम यहाँ फाइव को भी हटा के क्या लिखेंगे, फाइव कैसे आता है टेन अपॉन टू, ये भी फाइव कैसे आएगा टेन अपॉन टू। कभी भी मैंने यहाँ बताया था कि टेन को नहीं कट करना क्योंकि उससे तो मल्टीप्लाई करके ज़ीरो लग जाती है, तो हम टू से किसको कट करेंगे, इसको, टू वन जा टू, टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स, टू टू जा फोर, इस वाले टू से इसको दोबारा कट करेंगे, टू वन जा टू, टू सिक्स जा ट्वेल्व, रिमाइंडर वन, वन और टू ट्वेल्व, टू सिक्स जा ट्वेल्व, तो सिक्सटी सिक्स की मल्टीप्लाई दो बार टेन आ रहा है, तो सिक्सटी सिक्स की मल्टीप्लाई टेन इंटू टेन से करेंगे तो दो ज़ीरो ऐसे ही लग जाएंगे, तो मल्टीप्लाई करके देखना भी नहीं पड़ता। तो टेन से जब मल्टीप्लाई करी तो एक ज़ीरो आई, फिर दोबारा टेन से करी तो एक ज़ीरो और आ गई, तो फाइनल आंसर जो हो गया सेकंड पार्ट का वो हो गया सिक्स थाउजेंड सिक्स हंड्रेड। तो इस तरह से आपको ये पार्ट नंबर सेकंड करना है। अब थर्ड पार्ट करते हैं। थर्ड पार्ट में भी यही सेम स्टेप फॉलो करने हैं आपने।
Four eighty eight multiply one twenty five. सबसे पहले तो ये वन ट्वेंटी फाइव हटाओ, four eighty eight into one twenty five जो होता है ना, five into five into five होता है, पाँच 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 तीन बार लोगे, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव फाइव जा वन ट्वेंटी फाइव। अब अगला वर्क क्या करेंगे, फोर एट्टी एट को तो कुछ नहीं करना, इस फाइव को बदलो, फाइव को हटा के क्या लिख दो, टेन अपॉन टू। अगले फाइव को हटा के क्या लिख दो, टेन अपॉन टू। उससे अगले फाइव को हटा के भी क्या लिख दो, टेन अपॉन टू। तो हमने सारे फाइव हटा के टेन अपॉन टू लिख दिए। अब एक एक करके कट करेंगे, टू से ये कट होगा, टू टू जा फोर, टू फोर जा एट, टू फोर जा एट। फिर इस टू से ये भी कट होगा, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, टू टू जा फोर। फिर इस टू से ये वन ट्वेंटी टू भी कट होगा, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू वन जा टू। तो क्या आया, सिक्सटी वन मल्टीप्लाई तीन बार टेन, ये बच गया और नीचे वाले सब कट गए। अब अगला वर्क क्या करेंगे हम, तीन बार टेन से मल्टीप्लाई करके तो ज़ीरो बढ़ जाती है, तो बस आप ज़ीरो लगा दो। क्या करोगे, ज़ीरो लगा दोगे। सिक्सटी वन लिख के तीन बार टेन से मल्टीप्लाई करने के लिए तीन ज़ीरो आ जाएगी, तो फाइनल आंसर क्या हो जाएगा, सिक्सटी वन थाउजेंड। अब आ जाते हैं फोर्थ पार्ट पे, ninety six into six twenty five. तो नाइन्टी सिक्स को तो ऐसे ही रहने दें, सिक्स ट्वेंटी फाइव को बदलो, फाइव इंटू फाइव क्या होता है, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव। फिर उस ट्वेंटी फाइव को फाइव से करोगे तो क्या आएगा, वन ट्वेंटी फाइव। फिर उस वन ट्वेंटी फाइव को एक फाइव से और कर दोगे तो क्या आ जाएगा, सिक्स ट्वेंटी फाइव। तो सिक्स ट्वेंटी फाइव क्या होता है, चार बार लिखना है पाँच को। अब नाइन्टी सिक्स ऐसे ही पाँच को बदलो, पाँच को बदल के क्या आएगा, दस अपॉन दो। इस वाले पाँच को भी बदल के दस अपॉन दो, ये भी पाँच हट जाएगा, टेन अपॉन टू, ये भी फाइव हट जाएगा, टेन अपॉन टू। अब जितने भी नीचे टू आ रहे हैं इन सब टू को क्या करो, कट कर दो एक एक करके। टू से नाइन्टी सिक्स कटेगा, टू फोर जा एट, रिमाइंडर वन, वन और सिक्स सिक्सटीन, टू एट जा सिक्सटीन। टू से टेन कभी मत कट करना, क्योंकि टेन की तो ज़ीरो हम मल्टीप्लाई में लास्ट में लगा देते हैं। तो टू से इसे ही कट करो, टू टू जा फोर, टू फोर जा एट, फिर दोबारा टू से कट करो, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, फिर दोबारा टू से कट करो, टू सिक्स जा ट्वेल्व। तो हमारा बच क्या रहा है, सिक्स मल्टीप्लाई चार बार टेन, ये बच रहा है। तो चार बार टेन से मल्टीप्लाई करने का मतलब है सिक्स लिख के उसमें चार ज़ीरो लगा दो। तो ये हो गया आपका final answer part number fourth का। तो इस तरह से आपको ये क्वेश्चन नंबर थर्ड के सारे पार्ट करने हैं। अब आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number four, observe the following pattern. वो कह रहा है यहाँ पर इस पैटर्न को ऑब्जर्व करो और फिर ये पार्ट के आंसर बताओ। ठीक है, तो क्या दिया है, one into eight plus one का आंसर नाइन दिया है। अगली बार क्या बोला, twelve into eight plus two is equal to ninety eight. तो आपने क्या ऑब्जर्व करा, इन दोनों लाइनों में क्या फ़र्क आया? देखो यहाँ पे वन था तो अगली बार वन और टू ले लिया। जब यहाँ वन था तो यहाँ भी क्या था, वन। जब यहाँ दो डिजिट रखी, वन की अगली वाली भी ले ली, वन के साथ क्या ले लिया, वन का नेक्स्ट नंबर टू, तो यहाँ पर क्या ऐड हुआ, टू। ऐसे ही अगला वाला देखो, यहाँ पर लिखा वन टू थ्री, तीन डिजिट ली, मल्टीप्लाई एट ऐसे ही रहा। तो यहाँ पे तीन डिजिट लेने के लिए यहाँ पर इन्होंने थ्री लिया, देखो बिल्कुल ऐसे ही है। इक्वल टू में आंसर क्या लिया, नाइन एट सेवन। ऐसे ही चार डिजिट ली, अब यहाँ इसे हटा के चार डिजिट, वन टू थ्री फोर, तो मल्टीप्लाई एट के आगे जो आएगा वो क्या आएगा, चार डिजिट ली थी तो यहाँ फोर, और इक्वल टू में क्या है, चार डिजिट का आंसर नाइन एट सेवन सिक्स। अब अगर हम पाँच डिजिट लेते हैं, वन टू थ्री फोर फाइव, तो सब में मल्टीप्लाई एट चल रहा था, वही पैटर्न जो ऊपर आ रहा था वही पैटर्न लेना है। सब में मल्टीप्लाई एट था तो हमने भी मल्टीप्लाई एट करा, प्लस सब में वन टू थ्री फोर, मतलब जितनी डिजिट ले रखी थी उतना नंबर यहाँ लिखा था। तो यहाँ कितनी डिजिट ली मैंने, पाँच, तो प्लस क्या करेंगे, पाँच। और इक्वल में क्या आ रहा था, इक्वल में अगर यहाँ चार डिजिट्स ली थी तो इधर चार डिजिट का नंबर था, उल्टा लिख रहे थे बैकवर्ड नाइन से, नाइन एट सेवन सिक्स, तो इसमें पाँच लिया था ना, तो पाँच डिजिट आएंगी, नाइन एट सेवन सिक्स फाइव। उससे अगला लिखोगे तो वन टू थ्री फोर फाइव तो पहले ही लिखा था, एक और बढ़ा दो सिक्स। सब में मल्टीप्लाई एट था तो इसमें भी मल्टीप्लाई एट, सब में आगे प्लस था तो इसमें भी plus, one two three four five, इसमें आगे प्लस में क्या लेंगे, सिक्स। क्यों लेंगे सिक्स, क्योंकि यहाँ पर one two three four five six, छः डिजिट का नंबर बनाया हुआ है। अब जब ये छः डिजिट का नंबर है तो यहाँ पर भी छः डिजिट लिखेंगे, नौ से बैकवर्ड लिखेंगे, नाइन एट सेवन सिक्स फाइव, ये तो पहले ही लिख दी थी पाँच, एक और बढ़ा दो फोर, तो ये हो गया आंसर। तो अब फर्स्ट पार्ट का आंसर पर आ जाते हैं। फर्स्ट वाला कहाँ है, ये वाला पार्ट आपका फर्स्ट है, ये जो मैंने यहाँ करा है, this is the answer of first part. तो इन्होंने पूछा है इसका आंसर क्या होगा, तो इसका आंसर नाइन एट सेवन सिक्स फाइव होगा। अब बात करें इसकी, one two three four five six seven, ये तो सात तक लेना है, तो ले लो one two three four five six seven, multiply eight तो सब में आ रहा था, वो तो सेम लेना है, क्योंकि हमने यहाँ सात डिजिट ली हैं तो प्लस में सात लेंगे। अब सात डिजिट लेने का मतलब है आगे भी जो नंबर आएगा ना वो सात डिजिट का ही नंबर आएगा, लेकिन बैकवर्ड लिखेंगे, nine eight seven six five four, four तक पहले लिखे चुके थे, थ्री और लिख दो, तो ये जो है ये आपका आंसर हो गया कौन सा, पार्ट नंबर सेकंड का। थर्ड पार्ट की बात करें तो थर्ड पार्ट में आपको सेवन एट नाइन, नाइन तक लेना है। यहाँ पे हमने कहाँ तक लिया था, यहाँ पे हमने सेवन तक लिया था। अब वो नाइन तक मांग रहा है तो क्या करोगे आप, देखो one two three four five six seven eight nine की मल्टीप्लाई एट से प्लस नाइन, क्योंकि हमने यहाँ नाइन डिजिट की NUMBERS ले रखे हैं, नाइन डिजिट के, तो यहाँ पर भी आंसर जो आएगा ना, देखो वन का मतलब वन डिजिट नंबर, टू का मतलब टू डिजिट, थ्री का मतलब थ्री डिजिट, फोर का मतलब फोर डिजिट, फाइव का मतलब फाइव डिजिट, तो यहाँ पर नाइन का मतलब नाइन डिजिट, बैकवर्ड चलना है सब में। देखो यहाँ क्या था नाइन, फिर नाइन एट, फिर नाइन एट सेवन, फिर नाइन एट सेवन सिक्स, ऐसे ही यहाँ नौ डिजिट लेनी है, उल्टा चलना है, nine eight seven six five four three two, कितनी हो गई है, one two three four five six seven eight, एक और ले लो वन, तो ये हो गई नौ डिजिट। तो ये हो गया आपका final answer part number third का। तो इस तरह से आपको ये क्वेश्चन नंबर फोर करना है। अब आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर फाइव, वो कह रहा है ऑब्जर्व दिस पैटर्न, इस पैटर्न को ऑब्जर्व करो। इन्होंने बोला one is equal to one. अगली बार क्या करा, वन में एक वन और ले लिया तो इलेवन बना दिया plus one is equal to twelve. अब यहाँ इलेवन था, इस बार इलेवन की जगह वन हंड्रेड इलेवन लिया, एक एक वन बढ़ाए जा रहे हैं, one hundred eleven plus eleven plus one is equal to one two three, एक एक वन बढ़ाते रहो। ये वन तीन बार वन था, अब चार बार ले लो, one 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 plus फिर तीन बार प्लस फिर दो बार फिर प्लस एक बार। तो सबसे ज़्यादा कितने लिए, चार बार लिया ना, तो आंसर क्या होगा वन टू थ्री फोर। अब वो पूछ रहा है इसका आंसर बताओ क्या होगा। तो हमने ये पैटर्न ऑब्जर्व कर लिया। क्या पैटर्न ऑब्जर्व करा कि सबसे ज़्यादा बार वन इसमें थे, कितनी बार, चार बार, तो फाइनल आंसर जो होगा ना वो चार डिजिट का नंबर होगा। और कैसे लिख देंगे, सीरियल काउंटिंग लिख देंगे सीरियल ऑर्डर में वन टू थ्री फोर, ऐसे ही यहाँ। तो यहाँ पर one two three four five, ये गिन लो कितने हैं, one two three four five, फिर उसके बाद फोर, फिर उसके बाद थ्री बार, फिर उसके बाद टू बार, फिर उसके बाद वन बार। तो हमने यहाँ सबसे ज़्यादा वन इसमें देखे, कितनी बार, पाँच बार वन देखा। तो पाँच बार वन का मतलब है आपको आंसर कैसा लिखना है, इन्हीं की तरह लिखना है, one one two one two three one two three four, तो इन्हीं की तरह लिखना है। तो वन टू थ्री फोर फाइव, ये पाँच बार वन आ रहा था, तो इसका मतलब आंसर क्या होगा, one two three four five, five digit का नंबर बनाना है। अब इसकी बारी है, इसमें कितने वन है, one two three four five six, six बार वन है। तो सबसे ज़्यादा सिक्स बार वन आने का मतलब है आपको छः डिजिट का नंबर लिखना है। और कैसे लिखना है, serial counting starting from one, तो one two three four five six, तो ये हो गया आपका फाइनल आंसर। तो बस इसमें कुछ नहीं करना, आपको ऊपर वाले पैटर्न को फॉलो करना है, इसको ऑब्जर्व करना है, इसको ऑब्जर्व करके जो चीज़ समझ आई वो यहाँ अप्लाई करनी है। तो हमें जो समझ आया था हमने वो अप्लाई करा और आंसर लिख दिया, तो ये हो गया आपका फाइनल आंसर। तो इस तरह से आपको ये क्वेश्चन नंबर सिक्स करना है, सॉरी क्वेश्चन नंबर फाइव। अब आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो ये तो फिफ्थ था, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। One more question is there, last question of this exercise. यहाँ पर भी पैटर्न को ऑब्जर्व करना है। क्वेश्चन में कहा कि पैटर्न को ऑब्जर्व करो, फिर इन पार्ट्स का आंसर दो। तो देखो पहला पैटर्न क्या है, टू का मतलब वन इंटू टू, फिर टू प्लस फोर, दो नंबर लिए ना, तो क्या ऑब्जर्व करा, टू इंटू थ्री हुआ। भाई आंसर देखो यहाँ क्या आ रहा है, पहला आया था वन इंटू टू, फिर जो यहाँ नंबर था वो यहाँ आ गया टू इंटू थ्री, अब जो यहाँ नंबर था वो इधर आ गया थ्री इंटू फोर, फिर अब जो यहाँ नंबर है वो इधर आ गया फोर इंटू फाइव, तो अब जो यहाँ नंबर है वो इधर आ जाएगा तो फाइव इंटू सिक्स। यही तो पैटर्न नजर आ रहा है। देखो वन इंटू टू, ये टू इधर आ गया, टू इंटू थ्री, ये थ्री इधर आ गया, थ्री इंटू फोर, ये फोर इधर आ गया, फोर इंटू फाइव, ये फाइव इधर आ जाएगा तो फाइव इंटू सिक्स, ये सिक्स इधर आ जाएगा तो सिक्स इंटू सेवन, ये लास्ट वाला सेवन इधर आ जाएगा तो सेवन इंटू एट। इस तरह से पैटर्न ऑब्जर्व हो रहा है। तो हमने ऑब्जर्व करा और हमें जो दिख रहा था हमने लिख दिया। यहाँ पर क्या लिखा था, टू है, फिर इसमें क्या हो रहा था, टू प्लस फोर, फिर इसमें क्या हो रहा था, टू प्लस फोर प्लस सिक्स, मतलब टू के टेबल वाले नंबर ऐड हो रहे हैं और हर बार एक एक डिजिट बढ़े जा रही है। टू फोर सिक्स एट, यहाँ आ जाएगा टू फोर सिक्स एट टेन, ऐसे हो रहा है, ठीक है ना। अच्छा दूसरी चीज़ क्या देख रहे हैं हम कि यहाँ जितनी डिजिट्स हैं देखो इन्हें गिन लो, एक दो तीन चार, चार डिजिट को प्लस करा हुआ है ना, तो आंसर क्या है, चार इंटू पाँच, मतलब चार डिजिट को प्लस करने का मतलब है पहले चार लो उसकी मल्टीप्लाई नेक्स्ट नंबर से करो। कोई सा भी पैटर्न ऑब्जर्व कर लो, देखो यही आ रहा है सब में, मैं दिखाता हूँ आपको, इरेज कर देता हूँ ये। देखो वन टू थ्री फोर, चार डिजिट्स को ऐड करा हुआ है ना, टू के टेबल वाली चार डिजिट है, तो क्या देखा हमने, चार डिजिट का मतलब चार इंटू अगला नंबर। यहाँ पर टू के टेबल वाली कितनी डिजिट है, तीन डिजिट्स दी हुई हैं, तीन नंबर्स, तीन नंबर है टू के टेबल वाले, तो तीन नंबर आ रहे हैं टू के टेबल वाले, तो तीन की मल्टीप्लाई किससे करेंगे, नेक्स्ट नंबर से। यहाँ कितने नंबर है टू के टेबल वाले, यहाँ पर जो नंबर है वन टू थ्री फोर फाइव, यहाँ पर फाइव नंबर्स हैं टू के टेबल वाले, तो आंसर क्या होगा, five into next number, five into six, that means thirty. यहाँ पर टू के टेबल वाले कितने नंबर हैं, one two three four five six, सात नंबर हैं, तो आंसर क्या होगा, सात इंटू नेक्स्ट नंबर, सात का अगला नंबर आठ होता है, एट सेवन या फिफ्टी सिक्स, तो फाइनल आंसर ये हो गया। So now this exercise is over. I hope आज का पढ़ाया हुआ टॉपिक आप सबको समझ आ गया होगा। If you like my way of teaching then please like, comment और शेयर जरूर करें। In the next video I will give you next exercise.